सपने में तैखाना देखना या सपने में खुद को तैखाने में जाते हुए देखना या बंध होते हुए देखना एक बहुत ही कीमती सपना माना जाता है जो कि जीवन में चल रही और बहुत सी मुसीबतों को कैसे हल करना है या उनसे कैसे बचा जा सकता है इसी बात की और सं करता है जिसको सपने की विपी नवस्थाओं के माध्यम से सही से समझा जा सकता है जैसे अगर कोई सपने में खुद को तैखाने में जाते हुए देखता है तो यह सपना आपको अपने अंदर छिपी उस प्रतिभा को खोजने की और संकेत करता है जो आपके अंदर मुझूद तो हैं लेकिन आपको अभी उसका पता नहीं है या बहुत बार यह सपना अपनी उन पुरानी ख्वाहिसों को पूरा करने की और संकेत करता है जिसको आप कभी पूरा करना चाहते थे लेकिन आप समय के साथ उनको अभी भूल गए हैं और अगर कोई सपने में खुद को किसी कि तै खाने में बंद या फसा हुआ पाता है और चाहत कर भी वहां से निकल नहीं पाता है, तो यह सपना आपको अपने पाश्ट की यादों और बातों से जितना जल्दी हो सके बाहर आने की और संकेत करता है वरना आप पाश्ट के चक्कर में अपना मन चाहा भविश्य क् और अगर कोई सपने में घुद को किसी तैख आने में जाने के बाद खोया हुआ या रास्ता भूला हुआ पाता है तो यह सपना आपके मन में चल रही किसी प्रकार की दूईधा की और इशारा करता है जिसके कारण आप कोई चीज सही से डिसाइड ही नहीं कर पा रहे हैं कि वह आपके लिए सही रहेगा या नहीं तभी आपको कुछ इस तरह के सपने आ रहे हैं जिन से बचने के लिए आपको फैसले अपने दिमाग को सांथ करके दिल से लेने की कोजिस करनी चाहिए तभी आप एक बहतर डिसीजन लाइफ में ले पाएंगे